एक डर का जो है कॉन्सेप्ट रहता है और ख़ासकर लड़कियों की ज़िंदगी में कि जब छोटी होती हैं तो माँ बाप का डर, बड़ी होती हैं तो भाइयों भाई, बड़े भाइयों का डर, बाज़ार में होते हैं तो अनजानों का डर, अकेले रास्तों पे होती हैं तो कोई आ ना जाए या तन्हाई का डर। ये सब जो है डर, ये लड़कियों की ज़िंदगी में बहुत होता है। ये डर तब तक नहीं ख़त्म होता है जब तक उनकी, उनको कोई अपना जो है सोलमेट हमदर्द ना मिल जाए। और कसम खुदा की ये सारा बदला उससे निकाल लेती हैं। एक अच्छा ट्वेंटी सिक्स हम लोग ने रिपब्लिक डे मनाया अपना सेवेंटी फिफ्थ। तो <clears throat> आज मैं शेर और गज़ल और शायरी नहीं पढ़ रहा हूँ। मैंने ज़िंदगी में अपनी पहली बार जो है हिंदी में कविता लिखी है, तो मैं देख के पढ़ना चाहूँगा, तो मैं देख के पढ़ूँगा। उससे पहले एक शेर जो है मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ज़िंदगी में तो कोई शख्स यूँ मिले कि जिससे बात करें तो सुकून मिले। ज़िंदगी में कोई शख्स यूँ मिले कि जिससे बात करें तो सुकून मिले, और ये वकालत बने ज़रिया इंसाफ का, सच्चाई को थामे रखने का जुनून मिले। सच्चाई को थामे रखने का जुनून मिले। और आखिरी शेर है इसमें जो एंड वाला है वो मैंने बताया है, लिखा है कि <clears throat> डर नहीं लगता जंग और मौत का ज़हीन, हिंदुस्तान की मिट्टी में मेरा खून मिले। अच्छा, उससे पहले जो है यहाँ प्यार मोहब्बत की बातें हुई हैं, एक मैं सोच रहा हूँ पढ़ दूँ, वो खास कर है किसी के लिए, वो हो यहाँ हो भी सकता है, यहाँ नहीं भी हो सकता है। एक ही शेर है कि एक मुख्तसर अंदाज से उसे देखने का मन करता है, एक मुख्तसर अंदाज से उसे देखने का मन करता है, मैं जब भी उसे देखता हूँ फिर देखने का मन करता है। तो अभी आ जाते हैं अ, हिंदी वाली जो हमारी है कविता, उस पे स्वतंत्रता, ये गणतंत्र दिवस के ही लिख, लिए लिखी थी हमने, सॉरी सॉरी, ये सुनिएगा कि स्वतंत्रता की राह पर आज़ादी की मिसाल, गौरव से भरा दिल गगन में तिरंगा लहरा है। गणतंत्र दिवस की साजगी आसमान में छाई, भारतवासियों का साथ है देश पर पहरा है। जनता की आवाज़ संविधान की राह पर, हर कदम पर स्वतंत्रता का चरण लहरा है। प्रतिज्ञा से संजीव संघर्ष में समर्थ, भारतीय विकास की राह में देशभक्त की मिसाल हूँ। शासक हूँ, समर्थ हूँ, समृद्धि की ओर हूँ, इस मिट्टी का कलाम हूँ, मैं भारत का शौर्य हूँ, मैं हिंदुस्तान हूँ।
एक और जो है जो हम लोग का जो प्रोफेशन है, मैं उसके ऊपर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जिसका शीर्षक है मैं लेखक। कि कलम की तलवार से जूझता मैं लेखक, शब्दों की जंग में अकेला लड़ता हुआ, आसमान से उतरी मेरी कलम की बूंद, पन्नों पर बिखरे संघर्ष की कहानी सुनाता। कागज़ की सफ़ेदी में मिलती मिलता है जुनून, विचारों के समुद्र में मेरे शब्दों की धारा। राह की गहरा रात की गहराइयों से निकलती है मेरी साहस, शब्दों के जंग में अकेला निकला हुआ। सपनों के आकाश में हो मेरी उड़ान, महफिल की मेज़बानी ही मेरा इरादा। कलम के साए में छुपी है मेरी कहानी, तेरे साथ हूँ जीवन की कहानी में मैं लेखक। लेखक जो अपने कलम से जो है चीज़ें लिखते हैं, वो अपने जो कुछ दर्द छुपा देते हैं, उसके ऊपर दो लाइनें मैंने लिखने की कोशिश की थी, वो ये हैं कि ज़िंदगी का मेला है, ज़िंदगी का मेला है, हर रंग छाया है। ज़िंदगी का मेला है, हर रंग छाया है, मुस्कान की चादर के नीचे अपना दर्द छुपाया है। एक और जो है एक पुराना जो है एक मेरी जो है ख्याल था, इस पे है कि लेखक लिख सकते हैं तो क्या लिख सकते हैं। मैं बता रहा हूँ क्या लिख सकते हैं। <laughs> सब्र करिए थोड़ा। कि मैं लिखूं तो इतिहास में तेरा नाम लिख दूँ, तेरे नाम पर कायनात तमाम लिख दूँ, और देखी है मैंने दुनिया खूबसूरत बड़ी, मैं चाहूँ तो पत्थर को भगवान लिख दूँ। बहुत <clears throat> मैं चाहूँ तो पत्थर को भगवान लिख दूँ कि ज़रूरत के सामान कम है मेरे पास, वो खाली पन्नों पे सारे सामान लिख दूँ। ज़रूरत के सामान बहुत कम है मेरे पास, वो खाली पन्नों पे सारे सामान लिख दूँ। मेरी ईमानदारी को ना समझी कहते हैं लोग, मैं उनके सीनों पे खुद को ईमानदार लिख दूँ। और देखा है जज्बा यहाँ के लोगों में, मैं लिख सकूँ तो इस <clears throat> मैं लिख सकूँ तो हर किताब में इस दुनिया को हिंदुस्तान लिख दूँ। एक अंत में ये अहित्य है, जो अहित में ये बात कहता हूँ, मैं भी वकील हूँ, हो जाऊँगा जल्दी ही। उसके लिए है कि इस गज़ब से बचने का सबील कोई नहीं, इस गज़ब से बचने का सबील कोई नहीं। ये मेरे अपोज में है और ये सभी जितने भी वकील हैं उनके भी अपोज में है। मैं सोच रहा हूँ कि इस पे मैं काम करूँ ताकि मैं वैसा ना बन सकूँ कि इस गज़ब से बचने का सबील कोई नहीं, भरा पड़ा शहर सच्चा वकील कोई नहीं। Thank you.